हॉन्बिल बुक की चैप्टर 2 वी आर नाट अफरीड तू डाई इसके ओथर है ग्रैंडन कुक एन एलन इस तो इस चैप्टर में सबसे पहले ओथर ने एक इंट्रोडक्शन दिया है जिसमें वो बताते हैं कि ये टाइम था जुलाई 1976 का जिनमें ओथर उनकी वाइफ मैरी उनका जो बेटा था जौनतिन जो छे साल का था और उनकी डॉटर जो थी सुजान जो साथ साल की थी वो सभी एक सी वोईज पे निकलते हैं प्लाई माउथ इंगलेंड से और वो डुप्लिकेट करना चाहते थे कैप्टन जेम्स कुक की जर्णी को जो कि उन्होंने 200 साल पहले पूरी की थी जिसमें उन्होंने पूरी वर्ल का एक चक्कार लगाया था अपनी बोट में इसमें जो मेन कैरक्टर हैं वो 37 यर ओल एक बिसनिसमें थे जिनका हमेशा एक सपना था कि वो कैप्टन जेम्स कुक की जर्णी को रिपीट कर सकें और वो पिछले 16 सालों से अपने फ्री टाइम में अपने जो स्किल्स थी एक सी वोट से रिलेटेड उन्हें डेवलप करने में लगाय थे उनकी जो बोट थी उसका नाम था उसकी फिटिंग पर और उसे टेस्ट करने में कुछ roughest weathers में जो उन्हें आसपास मिलती थी अब author describe करते है अपनी जर्णी को जिसमें वो बताते हैं कि उन्हें प्लान किया था कि उनकी जर्णी 3 years की होगी और जो जर्णी का first step था जो की 1,5,000 km का था वो बहुत ही अच्छे से पास हुआ जिसमें वो west coast of Africa से Cape Town तक गए थे इसके बाद उन्हें east ही तरफ जाना था और east में क्योंकि world's roughest seas आते हैं जो की है the south Indian oceans तो उस area को tackle करने के लिए उन्होंने अपने साथ दो crewman's American Larry Virgil and Swiss Harbour Seigler को ले लिया था इसके बाद Cape Town से निकलने के दूसरे दिन से ही उन्हें strong winds को counter करना पड़ रहा था और अगले कुछ हफतों तक ऐसी ही बहुत ही तेज winds चलती रही थी पर author बताते हैं कि ऐसी strong winds उनकी चिंता का कारण नहीं थी बलकि जो size of waves थी वो बहुत ही बढ़ चुकी थी वो actual में उनकी चिंता का कारण बन रही थी क्योंकि वो 15 मीटर से भी ज्यादा उची जा रही थी जो कि actual में उनकी main mast से भी ज्यादा था main mast एक boat का जो center pole होता है वो होता है इसके बाद author बताते हैं कि December 25 को जब वो 3500 km east आ चुके थे Cape Town से तब ही जो weather थी वो बहुत खराब हो चुकी थी पर फिर भी उनकी जो holiday थी वो बहुत ही अच्छी जा रही थी 25 December को मतलब Christmas के दिन उन्होंने Christmas tree भी लगाया था और उसके बाद जब New Year Day आया तब weather में कोई भी improvements नहीं थे weather change ज़रूर हो रही थी पर और खराब होने के लिए इसके बाद author बताते हैं कि जो January 2 था तब waves की size बहुत ही ज्यादा बढ़ चुकी थी और फिर उन्होंने अपने जो सारे storm jibs होते हैं उन्होंने हटा दिया था और सिर्फ एक small storm jib भी लगा हुआ था फिर भी winds इत्ती fast थी कि वो फिर भी 8 knots की speed से आगे बढ़ रहे थे जो ship थी वो continuously waves के उपर जा रही थी और जब वो waves के उपर जा रही थी तब उन्होंने बहुत ही vast enormous ocean को देखने को मिल रहा था जो की continuously उनकी तरफ आ रहा था और जो wind थी वो इतनी तेज थी कि उनके कानों में दर्द हो रहा था उस wind की आवाद से और अब boat की speed को slow down करने के लिए वो अपने आखरी storm jib को भी हटा देते हैं और इसके बाद वो कुछ heavy rope से पूरे stern के area को surround loop से कर देते हैं ताकि उसे strength मिल सके stern का मतलब होता है rear part of the ship इसके बाद वो सबी चीजों को double lash कर देते हैं मतलब अच्छे से band देते हैं और उसके बाद वो अपने life raft drill को भी check कर लेते हैं और जो lifelines होती हैं मतलब जो ropes होती हैं उसको अपने आप से attach कर लेते हैं ताकि बाद में कुछ ज्यादा दिक्कत नहीं हो और साथ ही में वो life jackets भी पहन लेते हैं और फिर इंतजार करने लगते हैं इसकी बाद आता है first disaster जिसमें शाम के 6 बजे बिल्कुल sunnata हो जाता है wind speed बहुत गिर जाती है और जो sky होता है वो बिल्कुल dark हो जाता है तभी उन्हें दिखता है कि उनकी तरफ एक बहुत बड़ा cloud आ रहा है पर जब वो cloud बहुत पास आता है तब उन्हें पता चलता है कि actual में कोई cloud नहीं है बल्कि बहुत ही बड़ी wave थी जो कि actual में double थी पुरानी waves के comparison में जो उन्हें बहुत बड़ी लग रही थी और वो बिल्कुली सीधी थी और वो सीधा आके उनकी ship से टकरा जाती है पहले तो author को लगता है कि उनकी ship जो है वो इस wave से निकल जाएगी पर बाद में बहुत ही जोरदार धमाका होता है और उससे उनका deck पूरी तरीके से टूट जाता है जो water होता है वो पूरी तरीके से उनकी ship के अंदर आने लगता है और जो author है उनका जो सर है वो सीधा जाके wheel से टकराता है जो wheel होता है direction देने के लिए एक boat में और उसके बाद वो सीधा अपनी ship से बाहर गिर जाते हैं और waves में डूबने लगते हैं उन्हें लगता है कि उनकी death बहुत ही नजदीक है और वो consciousness भी loose करने लगते हैं तब ही एकदम से वो पानी के बाहर आते हैं जब वो wave walker से कुछ meters की दूरी पर होते हैं तब ही वो देखते हैं कि जो wave walker है उसे waves ने पूरी तरीके से capture कर लिया है और उसका जो mask था वो पूरी तरीके से horizontally गिर चुका है तब ही वो waves के कारण जब boat आगे जा रही होती है तब ही उनकी जो lifeline होती है जो उन्होंने पहले attach कर ली थी अपने आप से वो tight हो जाती है और उस lifeline के help से वो boat की तरफ जाते हैं और guard rails के through वो boat के अंदर आ जाते हैं पर क्योंकि अब waves से सारा पानी boat के अंदर आ रहा होता है तो वो waves के कारण boat के अंदर ही एक doll की तरह इधर से उधर टकरा रहे होते हैं जिसके कारण उनकी left rib भी crack हो जाती है उनका जो मू होता है वो पूरी तरह के से खोन और तूटे होए दातों से भर जाता है साथ ही में बहुत ही मुश्किल से वो किसी तरह के से एक wheel को ढूलते हैं तब ही सामने वाले deck से एकदम से जोर से डोर के खुलने की आवाज आती है और वहां से Mary जो उनकी wife होती है वो आती है और वो जोर से चलाती है कि हम डूब रहे हैं जो deck है वो पूरी तरह के से टूट चुका है और अंदर पानी भरता जा रहा है तब ही जो author होते हैं वो Mary को कहते हैं कि वो कुछ देर के लिए wheel को संभाले तब ही वो देखते हैं कि जो Larry और Herb होते हैं जो की crewments होते हैं वो पागलों की तरह पानी को बाहर फेक रहे हैं तब ही वो देखते हैं कि जो cloths, crockery, charts, tins और toys जैसी बहुत सारी चीजें पानी में तैर रही थी और बहुत ही मुश्किल से वो अपने बच्चों के cabin तक जाते हैं और वहां जाकर पुछते हैं कि क्या वो दोनों ठीक हैं तब ही उपर से reply आता है उपर वाले bunk से कि वो दोनों ठीक हैं पर Suzanne जो थी उसके सर पर थोड़ी सी चोट आ गई है जिसके कारण उसके सर पर एक बहुत ही बड़ा bump आ चुका है उसकी आख के बिलकुल उपर पर क्योंकि अभी author के पास बिलकुल भी time नहीं है तो फटाफट hammers, cruise और canvas जैसी चीज़े ढूनते हैं और फटाफट जो starboard का side है जो पूरी तरके से तूट चुका है उसे repair करने की कोशिश करते हैं ताकि हर wave के साथ अंदर पानी नहीं आए और क्योंकि अगर वो उसे repair नह लेते हैं ताकि वो जो starboard का side है उसके जो सारे holes है और जो side तूट चुका है वो उसे waterproof कर सके और इस तरीके से वो काफी सारा पानी अंदर आने से रोक लेते हैं पर उसके बाद जो main problem आती है वो है hand pumps की जो की block हो जाते हैं आसपास मलवे के कारण और जो उनका electric pump होता है वो short circuit हो जाता है पानी के कारण अब जो water level है ship के अंदर वो बहुत ही बढ़ता जा रहा है alarming rate से और तभी उन्हें याद आता है कि उनके पास 2 spare pumps भी है तब वो उन्हें लेने जाते हैं तो देखते हैं कि उनके जो दोनों spare pumps हैं वो पूरी तरीके से पानी के कारण तूट चुके हैं और साथ ही में उनके जो sales, jibs और जो main anchor था वो भी destroy हो चुके हैं इसके बाद उन्हें याद आता है कि chart room के floor पर उन्हें एक electric pump भी रख रखा है तो फटा-फट उसे connect करते हैं एक out pipe से और फिर वो देखते हैं कि वो actual में काम कर जाता है और वो इसके लिए बहुत ही thankful हो और साथ ही में वो पुरी रात made calls पर replies को gain करने के कोशिश करते हैं पर क्योंकि वो एक बहुत ही remote area में होते हैं मतलब उनके आसपास कोई भी नहीं होता है वो बहुत ही remote corner में होता है तो उन्हें कोई surprise नहीं होता है कि उन्हें कोई भी reply नहीं मिल रहा है made calls का made calls का मतलब होता है कि जब कोई ship किसी problem में फस जाती है तो help के लिए दूसरी ships को approach करने के लिए made calls देते हैं साथ ही में जो Suzanne थी उसके सर पर एक bump आ गया था वो काफी ज्यादा बड़ा हो चुका था और उसकी eyes जो थी वो पूरी तरके से black हो गई थी साथ ही में उसके हाथ प बारे में उन्हें पहले क्यों नहीं बताया तो कहती है कि वो उन्हें उस time पर जब इतना सब कुछ चल रहा था तब वो उन्हें और ज्यादा परिशान नहीं करना चाहती थी जब वो उनकी जान बचा रहे थे अब time आता है January 3 का सुबह का time होता है जो pumps होता है उनके कारण जो water level था ship के अंदर वो control के अंदर आ जाता है और साथ ही में उन लोगों को थोड़ी दे rest करने को भी मिल जाता है तब ही वो देखते हैं कि जो water line है उसके आसपास एक बहुत बड़ा leak होता है जब वो उसे check करते हैं तो उन्हें पता पड़ता है कि जो main frame होता है उनकी board का पूरी तरीके से destroy हो चुका है और जो उनका पूरा starboard का section है वो सिर्फ कुछ cupboard partitions के उपर ही टिका हुआ है उसके बाद अब उस incident के 15 hours के बाद जो wave walker होती है अब वो इतने अच्छे से नहीं चल पा रही होती है क्योंकि वो काफी ज्यादा destroy हो चुकी होती है और अब author कहते है कि अब वो Australia तक तो नहीं पहुच पाएंगे इसलिए वो अपने charts को check करते हैं और calculate करते हैं कि वहाँ पर आसपास कुछ 100 km दूर कुछ छोटे-छोटे दो islands होते हैं जिन में से एक था L Amsterdam जो की French scientific base है पर जो main challenge था उनके लिए क्योंकि इतने wide और vast ocean में उन्हें एक छोटा सा island ढूणना था जो कि उनके लिए एक बहुत ही बड़ा challenge था और साथ ही में जो उनका auxiliary engine था वो भी इस wave के कारण बंद हो चुका था अब time आता है January 4 का और उस wave को hit किये हुए 36 hour हो जाते हैं तब ही से वो पूरे time continuously पानी को ही बाहर फेक रहे होते हैं और अब उनकी boat में सर pressure create होगा boat पर वो जो उनके main mast वो सीधा उनके hull के part को बाहर की तरफ तोड़ देगा इसलिए वो सिर्फ एक छोटा सा storm jib ही लगाते हैं आगे की तरफ बढ़ने के लिए साथी में इतने time के बाद Mary को कुछ corn beef और cracker biscuits मिलते हैं और वो almost दो दिन में पहली बार कुछ खा रहे ह होते हैं पर यह relaxation का जो time था वो बहुत ही छोटा था क्योंकि शाम के 4 बजे फिर से black clouds आने लग जाते हैं और फिर उसके कुछी घंटों बाद जो wind speed है वो फिर 40 knots तक आ जाती है जो की बहुत ही fast winds होती है और जो C था उसकी जो waves थी वो फिर उची होने लग जाती है और जो weather थी वो अगले दिन तक और खराब होने लग जाती है अब time आता है January 5 का जब उनकी situation बिल्कुल hopeless हो जाती है उस time पर जो author होते हैं वो अपने children's के पास जाते हैं तभी Jonathan उनसे पूछते हैं कि क्या हम मरने वाले हैं तभी जो author होते हैं वो उन्हें assure करते हैं कि ऐसा कुछ नही है मरने का क्योंकि वो उनके अपनी ममी और अपनी बहन के साथ जिसे हो कहते हैं we aren't afraid of dying if we can all be together you and mommy Sue and I author जब यह सुनते हैं तब उनके पास कोई words नहीं होते हैं बोलने के लिए साथ ही में वो बहुत ही determined हो जाते हैं उस sea से fight करने के लिए और वो सीधा जाते हैं starboard side पर जो क यूज करते हैं कुछ 22 liters plastic barrels of paraffin के साथ आगे आने वाली waves को stop करने के लिए उसी दिन शाम को वो अपनी wife Mary के साथ बैठे होते हैं और वो साथ में हाथ पकड़ कर बैठे होते हैं क्योंकि जो motion of waves था उसके साथ पानी हर wave के साथ अंदर आता जा रहा था और उन दोनों को लग धीरे होने लग जाती है और जो author होते हैं फिर वो chart room में जाते हैं और wind speeds को calculate करते हैं और इस हिसाब से calculate करते हैं अपनी position को और वो कुछ determine करते हैं कि वो कुछ 1,500,000 km wide ocean में सिर्फ एक 65 km wide island को ढूंड रहे होते हैं तब ही जब वो इस सब काम कर रहे होते हैं तब ही उनकी ब बुरी तरीके से सूज चुकी होती है और उनकी जो आखे होती है वो बहुत ही छोटी हो चुकी होती है उस bump के कारण जो Suzanne के सर पर था और इस हालत में भी Suzanne अपने पापा को एक card देती हैं जिसमें कुछ caricatures बने होते हैं उनके और उनकी wife Mary के और Suzanne कहती है कि इसमें कुछ funny people है और इन्हें देखकर मुझे तो बहुत हसी है कि आप भी इसे देखकर हस रहे हो साथ ही में अंदर एक message होता है कि वो उन दोनों को काफी प्यार करती है और वो उन्हें thanks कहना चाहती है और वो ये भी उसमें लिखती है कि उन्हें हमेशा best के लिए ही hope करना चाहिए और किसी तरीके से वो इस situation से बाहर निकल जाएंगे तब ही जो author होता है वो अपने calculations को check करते हैं फिर उसे recheck करते हैं और उस time पर इन सभी calculations को करते time वो अपने spare compass को use कर रहे होते है क्योंकि उनका जो main compass होता है वो खो गया होता है और उनका जो spare compass होता है वो भी magnetically correct नहीं किया हुआ होता है साथ ही में वो westerly currents के साथ जाने के लिए decide करते हैं Indian oceans में और दिन के कुछ करीब 2 बजरे होते हैं तब ही वो Larry के पास जाते हैं और कहते हैं कि वो अपने ship को 185 degrees पर turn कर दें और अगर वो lucky हुए तो वो शाम के 5 बजे तक कुछ islands को देख पाएंगे तब ही जो author होते हैं वो काफी उदास होते हैं और वो अपने bank पर जाकर लेट जाते हैं और amazingly उन्हें उस टाइम पर नींद आ जाती और सीधा वो उठते हैं शाम के 6 बजे और अब उन्हें लगता है कि क्योंकि उन्हें तो लग रहा था कि वो 5 बजे तक islands पर पहुँच जाएंगे तो उन् उसी टाइम उसके पीछे खड़ी होती है तभी author होता है वो उनसे पूछता है कि वो उसे गले क्यों लगाना चाहता है तभी Jonathan continue करता है क्योंकि वो कहता है कि आप इस world के best daddy हो और best captain हो इस world के तभी जो author होते हैं वो Jonathan को कहते हैं कि पर शायद आज मैं best captain नहीं हूँ क्योंकि कि शायद हमने उन islands को पीछे ही छोड़ दिया है पर तभी Susan कहती है एक factful voice में कि हमें islands मिल गए हैं तभी author बहुत ही खुश हो जाते हैं और वो सीधा भार जाकर देखते हैं कि जो दोनों islands जो island था वो सीधा उनकी ship के सामने था और वो island उन्हें इतना बड़ा दिख रहा थ है और उस पर बहुत ही थोड़ी सी vegetation भी थी पर क्योंकि वो इतने time से उस ocean में ही घूम रहे थे और इतने time बाद वो किसी land के पीस को देखते हैं तो वो उसे सबसे beautiful island लगता है इस world का तो उस रात वो offshore ही रुखते हैं और अगले दिन सुभे वो उस island पर उतरते हैं तभी उ इस island के पूरे 28 inhabitants उन्हें help करते हैं शोर पर आने के लिए जब author अपने पैरों के नीचे इतने time बाद जमीन को देखते हैं तो उनके जो thoughts थे वो पूरी तरीके से Larry, Herb से भर जाते हैं और वो उनके बारे में सोचते हैं कि ऐसी situations में भी ऐसी stressful situations में भी वो इतने cheerful और optimistic रहे उ साथ ही में सबसे ज्यादा वो सोचते हैं अपनी बेटी के बारे में जो कि एक 7 साल की लड़की थी और उन्होंने इसलिए अपनी चोट के बारे में अपने पापा को नहीं बताया क्योंकि वो परेशान हो जाते हैं ऐसे time बी और साथ ही में वो अपने बेटे जो कि 6 साल का जानाथन उसके बारे में भी सोचते हैं क्योंकि वो एक ऐसा लड़का था जो उस time पर उन्हें कहता है कि उन्हें मरने का भी कोई डर नहीं है साथ ही में ऑथर ये भी बताते हैं कि जो उनकी बेटी थी उनके सर पर जो इंजरी थी उसे ठीक होने में 6 छोटे operations लगते हैं ज वी ओल कर दो